आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है Siddhant Agnihotri, StudyGlows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, एक और पुणे Porsche जैसा एक्सीडेंट हो गया है। हम इसको कवर करते रहते हैं, लेकिन देश में बहुत सारे इस तरीके के एक्सीडेंट हो रहे हैं। रईस ज़ादा का बेटा अगेन BMW है इसके पास। अब सबसे बड़ी बात यह है कि ये एक नेता का बेटा है, इसका नाम है मिहिर शाह। मैं आपको दिखाता हूं मिहिर शाह, जो तस्वीर है इसकी ये है। टेंथ पास है और ये अपने पिता के बिजनेस जो राजेश शाह है उसमें हाथ बटाता है। ठीक है, अब क्या हुआ कि इसने टक्कर मार दी है मुंबई में, Shiv sena का लीडर है तो मुंबई में टक्कर मार दी है और हो गया है भयानक एक्सीडेंट। देखिए, जो कपल था, जो दंपत्ति था, कावेरी नकवा और उनके हस्बैंड प्रदीप नकवा, सुबह साढ़े पांच बजे वो मछली लेने जा रहे थे, जो कोलीवाड़ा एरिया है वर्ली में, वर्ली बगल में you know सी लिंक है, और सुबह आपको पता है कि मंडी लगती है, तो वहां पे सासून डॉक पे मछली लेने जा रहे थे, बाइक पे थे दोनों। अब ये लोग आराम से सुबह उठे होंगे, you know इनके दो बच्चे भी हैं और रोज़मर्रा की तरह बात कर रहे होंगे, ये बैठे होंगे, you know bike पे डिस्कस करते जा रहे होंगे बहुत सारी चीज़ें। मुंबई का मौसम वैसे भी काफ़ी शानदार है, अभी मानसून है मुंबई में, लेकिन इनको पता नहीं था कि आगे क्या होने वाला है। इधर ये जो मिहिर शाह है ये अपने दोस्तों के साथ बैठ के दारू पी रहा था। ठीक है, जुहू में एक बार था, वहां पे रात के डेढ़ बजे तक इसने दारू पी। BMW जो इसके पिताजी के नाम पे रजिस्टर्ड है, इसके नाम पे रजिस्टर्ड भी नहीं है। ड्राइवर के साथ गया था ये। लगभग सुबह साढ़े पांच बजे के करीब इसने टक्कर मारी। क्या हुआ कि इसने ड्राइवर से बोला कि मुझे गाड़ी चलानी है, तुम बैठो। बहुत ज़्यादा जिद की तो इसने गाड़ी चलाई। अच्छी बात है, ये एडल्ट है तो इसके ऊपर तगड़े से मुकदमा ठोका जाएगा और ऐसी सज़ा मिले ना इसको, ऐसी सज़ा मिले कि इसकी पुश्ते तक याद रखे। तो अब क्या हुआ कि जब इसने गाड़ी चलाई तो सामने से बहुत स्पीड में चला रहा था, सामने इनकी बाइक आ गई और इसने ठोक दिया। बाइक रोल हो गई। जो हस्बैंड वाइफ है वो कार के बोनेट पे आ गए, समझ रहे हो। हस्बैंड किसी तरीके से कूदने में कामयाब हो गया, वाइफ जो है वो कूदने में कामयाब नहीं हुई, गाड़ी के नीचे आ गई और 100 मीटर तक उसको ड्रैग करते हुए ले गया। अब उसके बाद हिट एंड रन का मामला है, तुरंत वहां से भागा ये, तुरंत भागा।
और सी लिंक होते होते बांद्रा गया, बांद्रा से फिर कालानगर चला गया, ड्राइवर को वहीं पे 10 किलोमीटर ड्रॉप कर दिया, उसके बाद भाग गया और इसने अपने बाप को भी फोन किया था, ऐसा बताया जा रहा है। ठीक है, राजेश शाह नाम है। तो अब क्या हुआ कि ये जब पूरा का पूरा हादसा हुआ तो हस्बैंड को तो समझ ही नहीं है क्या करे, ब्लीडिंग हो रही थी, हॉस्पिटल गए, पत्नी मर गई, पत्नी मर गई। इंटरव्यू में बोलते हैं कि वो लोग बड़े लोग हैं, उनका कुछ नहीं होगा, हम सफ़र करेंगे, मेरे पास दो बच्चे, मैं क्या करूंगा अब, मैं तो बर्बाद हो गया। ये बयान आया है। सीएम एकनाथ शिंदे, आदित्य ठाकरे दोनों ने मुलाकात की यहाँ पे हस्बैंड से और बोला कि आप बिल्कुल चिंता मत करें, हम उनको पकड़ लेंगे और हम उनको पकड़ के जेल के पीछे डालेंगे। लॉ सबके लिए इक्वल है, लॉ सबके लिए इक्वल है। अच्छी बात है, लॉ सबके लिए इक्वल होना भी चाहिए। लेकिन बात यह है कि ये सब इतने सारे एक्सीडेंट क्यों हो रहे हैं? पुणे Porsche केस में क्या हुआ? अभी हल्ला हो रहा है, बाद में हल्ला होगा। जरा देखिएगा पुणे Porsche केस में इतना हल्ला हो, क्या हो रहा है? कल टीन ने एस्से लिख के दे दिया है 300 वर्ड का, सबको बेल मिल गई है। जो जाता है वो तो जाता है, लेकिन जो अक्यूज्ड है उसका क्या? चार दिन हल्ला होगा, पांचवें दिन आप भूल जाओगे। यही है रीत। तो जो यहां अक्यूज्ड है वो भाग गया। अब इनके पिता को गिरफ्तार किया गया है। अब आप बोलेंगे कि सर इनके पिता को क्यों गिरफ्तार किया गया है? भारतीय न्याय संहिता, बहुत सारे सेक्शंस लगाए हैं, कल्पेबल होमोसाइड का सेक्शन लगाया गया, ढेरों सेक्शंस की भरमार कर दी गई है, लेकिन इनके पिता को गिरफ्तार किया गया है। तो पिता को क्यों गिरफ्तार किया गया? क्योंकि बेटा मिसिंग है, बेटा मिल ही नहीं रहा, बेटा भाग गया। जिसने एक्सीडेंट किया ना मिहिर शाह, वो भाग गया, वो नहीं मिल रहा है। और इनकी बहन, इनकी मां, दोनों शायद वो भी नहीं मिल रही, शायद क्या वो भी नहीं मिले। पुलिस जब गई, लुकआउट नोटिस जारी किया है पुलिस ने, और जब पुलिस घर पे गई तो घर पे ताला लगा है, खाली पिताजी हैं। ऐसा बोला, बोला जा रहा है, पुलिस ये बता रही है कि पिताजी ने अपने बेटी की मदद की भागने में, और ये डर है कि कहीं ये फॉरेन ना भाग जाए, कहीं ये कुछ रास्ते से बाहर ना भाग जाए। तो पुलिस ने लुकआउट नोटिस जो है वो जारी किया कि इसको पकड़ के लाओ और उसके बाद इसके ऊपर मुकदमा चलाया जाए। और Shiv sena का लीडर है ये, और तुरंत इसको अरेस्ट कर लिया गया। तो एक तो ये जो बार है ना, इस, इनको देखना पड़ेगा ये क्या डेढ़ डेढ़ बजे तक दारू देते हैं ये। और सबसे बड़ी बात ये, मुंबई में, पुणे हो, मतलब महाराष्ट्र में ये, अब जैसे मैं आपको कुछ पास्ट हिट एंड रन के केसेस चलाता हूँ, अभी 29 जून की बात है, ठीक है ना। गुंडावली फ्लाईओवर जो कि अंधेरी में है, वहां पे दो टीनेजर जॉगिंग कर रहे थे, एक पिकअप वैन ने टक्कर मार दी, उनकी मौत हो गई।
19 मई को Porsche के एक्सीडेंट हुआ, ठीक है ना, ये आपको पता है। मार्च 2023 में टेक फर्म राजलक्ष्मी सीईओ सत्तावन साल की, वो वर्ली में जॉगिंग कर रही थी, स्पीडिंग कार ने मार दिया। तेईस साल का लड़का गाड़ी चला रहा था। और फिर ये, तो ये जो इस तरीके के एक्सीडेंट होते हैं ना, ये ज़िम्मेदारी लेनी पड़ेगी और कुछ ना कुछ तो करना पड़ेगा। बार्स को देखना पड़ेगा कि कितनी दारू पिला रहे, किसको दारू पिला रहे, ये सब इनको रोकना पड़ेगा कि रात रात भर जो है वो पार्टी चल रही है, ऐसे कैसे, ठीक है। तो जो पॉलिटिशियंस और उनका ड्राइवर है राजेंद्र सिंह बिजावत, इन दोनों को ही अरेस्ट किया गया है। कोऑपरेट नहीं कर रहे थे और इनको कोर्ट में पेश किया जाएगा, ठीक है। पुलिस ने बोला है कि वही कि इन्होंने अपने पिताजी को बोला और, अ, फोन लगाया, तुरंत ही crash हुआ और एविडेंस भी टैम्पर किया इन्होंने। विंडशील्ड जो है ना वहां पे Shiv sena, तो उसको भी मिटाया, तो यानी कि 110% बातचीत तो की ही है, ठीक है ना। तो पिताजी से बात की और crash के बारे में बताया और तब से इसका फोन जो है वो स्विच ऑफ आ रहा है। चार पुलिस की टीम हमने बनाई है, आगे और भी बनाएँगे। तो इन्वेस्टिगेशन जो है वो हो रही है। एविडेंस को डिस्ट्रॉय करने की कोशिश की गई थी। विंडशील्ड में जो Shiv sena का स्टिकर था वो हटाया गया था ताकि किसी को पता, किसी को सब खैर पता तो सबको चल ही जाएगा। और एक नंबर प्लेट भी रिमूव की गई है। आपको बता दूँ इसका जो इंश्योरेंस है वो मई में एक्सपायर हो गया था, मई में इंश्योरेंस वॉज एक्सपायर्ड और इसके नाम पे भी रजिस्टर्ड नहीं थी। तो हम यही चाहेंगे कि पुलिस जल्द से जल्द पकड़े और इसको ऐसी सजा दे कि हर कोई फिर ये चीज करने से डरे, ऐसा ना हो। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing off.